क्या आप एक मॉम हैं या फिर आपकी अर्ली डिलीवरी होने वाली है, या तो आपके घर में कोई बेबी है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। Hello guys, welcome to our channel women and baby health और मैं हूं अनामिका, मैं एक फार्मासिस्ट हूं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं इस ड्रॉप के बारे में। यह vitamin D three kids nano drop है जिसमें कोलेकैल्सिफेरॉल है जो कि Vitamin-D है और इसका brand name Depura kids nano drop है जो कि सैनोफी ब्रांड का है। आप चाहें तो किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, बट मैं इसे पर्सनली यूज करती हूँ क्योंकि मेरा टू इयर्स का बेटा है और उसके बर्थ के समय से ही मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है और मैं मेडिकल प्रोफेशनल भी हूँ, तो मैंने सोचा आपसे शेयर करूँ। बेबीज़ के जो लाइफ के टू इयर्स स्टार्टिंग के होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि इसमें बेबी के बॉडी का डेवलपमेंट होता है। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कि Vitamin-D क्या है और इसे बेबीज़ को देना क्यों ज़रूरी है, और अगर Vitamin-D की कमी हो जाए तो Vitamin-D की डिफिशियंसी से बेबीज़ पे क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं, और साथ ही इसको कब देना स्टार्ट करना चाहिए और कब तक देना चाहिए और इसकी रिकमेंडेड डोज क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर वीडियो यूज़फुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर वीमेन एंड बेबी के हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आती रहती हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि Vitamin-D3 क्या है और इसे बेबीज़ को देना क्यों ज़रूरी है। Vitamin-D3 को कोलेकैल्सिफेरॉल भी कहते हैं। यह एक Vitamin-D है जो कि फैट सॉल्युबल है। Vitamin-D बॉडी को हेल्प करता है कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन में। Vitamin-D3 babies के बोन्स को बनने के लिए, स्ट्रॉन्ग रखने के लिए, इसके साथ ही हेल्दी बोन्स के साथ टीथिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा Vitamin-D जो होता है वो नर्वस सिस्टम, जिसमें कि स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन जुड़े होते हैं, इनके हेल्थ को भी सपोर्ट करता है और साथ ही लंग्स और हार्ट के हेल्थ को भी सपोर्ट करता है। Vitamin-D बॉडी के द्वारा स्किन में भी बनता है जब स्किन सनलाइट से एक्सपोज होती है। बट आजकल की हमारी लाइफ स्टाइल की वजह से, जैसे लिमिटेड एक्सपोजर ऑफ सनलाइट या फिर सनस्क्रीन का यूज करना, सनस्क्रीन हमारे स्किन को हार्मफुल रेज से प्रोटेक्ट करती है, बट हमारे स्किन में Vitamin-D नहीं बन पाता है। और अगर बात करें new born babies की, तो मौसम की वजह से, जैसे विंटर सीज़न में हो गया कि कभी-कभी धूप निकलती है और कभी नहीं निकल पाती है, और फिर गर्मियों में जो सनलाइट होता है वो बेबीज़ को बर्दाश्त नहीं हो पाता है, हम बेबीज़ को सनलाइट में नहीं ले जा पाते हैं, इस वजह से भी Vitamin-D की कमी हो जाती है।
जो बेबीज़ ब्रेस्ट फीडिंग पे हैं उनके लिए Vitamin-D का सप्लीमेंट बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में पर्याप्त मात्रा में Vitamin-D नहीं होता है या फिर कहिए कि नहीं के बराबर होता है। और बात करें कि फार्मूला मिल्क की, तो फार्मूला मिल्क में थोड़ा बहुत Vitamin-D होता है, बस उससे Vitamin-D की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती है। इसलिए बेबीज़ को Vitamin-D का सप्लीमेंट देना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। Vitamin-D3 कई फूड्स में भी पाया जाता है, जैसे कि fatty fish, cheese, mushroom, eggs. तो अगर आपका Baby वन ईयर से ऊपर है तो आप इन सारी चीज़ों को खिला सकती हैं, बट कितना भी आप इन सब चीज़ों को खिलाइए Vitamin-D की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती है और Vitamin-D का सप्लीमेंट देना ज़रूरी हो जाता है। और अब Vitamin-D का यूज़ न करने पे Vitamin-D की डिफिशियंसी से Baby को क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं। जब बॉडी में Vitamin-D का लेवल नॉर्मल से कम हो जाता है तो उसको कहते हैं Vitamin-D deficiency या फिर हाइपोविटामिनोसिस डी। और यह तब पाया जाता है जब बॉडी बहुत कम सनलाइट से एक्सपोज होती है या फिर ये कभी-कभी Vitamin-D से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन न करने की वजह से भी हो जाता है। Vitamin-D की कमी से बेबीज़ में जो कमी आती है, जो समस्याएं आती हैं, उनको मैं बता दे रही हूँ। तो सबसे पहले आता है रिकेट्स। रिकेट्स एक ऐसा कंडीशन है जिसमें कि बेबीज के बोन्स होते हैं वो सॉफ्ट और वीक हो जाते हैं। इसका एक सिम्टम है बाउड लेग। बाउड लेग में जो बेबीज़ के पैरों की हड्डी है उसकी बनावट सही से नहीं हो पाती है। यहाँ पे मैं पिक्चर लगा दे रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और जो दूसरा साइन है Vitamin-D की डिफिशियंसी का वो है क्रेनियोटेप्स। क्रेनियोटेप्स में इन्फेंट्स और चिल्ड्रन का जो हेड या स्कल है वो एबनॉर्मल होता है, सॉफ्ट होता है और बहुत ही थिन होता है। यह जनरली new born babies में पाया जाता है और रिस्क ऑफ बोन फ्रैक्चर बढ़ जाता है। इसके अलावा प्री इक्लेम्पसिया, प्रेगनेंसी के दौरान जिन लेडीज़ में Vitamin-D की डिफिशियंसी होती है उनका जो Baby होता है उसकी बोन्स की बनावट अच्छी नहीं होती है, क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। अब Vitamin-D का रिकमेंडेड डोज मैं आपको बता दे रही हूँ। तो अगर आपका Baby ज़ीरो से वन ईयर है तो उसके लिए 400 इंटरनेशनल यूनिट पर डे, यानी कि अगर एम एल में बताऊँ आपको तो 0.5 एम एल पर डे आप दे सकते हैं। और अगर आपका Baby वन ईयर से एटीन मंथ है तो उसको 600 इंटरनेशनल यूनिट यानी कि वन एम एल आप पर डे they सकती हैं। और अगर आप पहले से कोई मल्टीविटामिन्स अपनी Baby को दे रही हैं और उसमें Vitamin-D है तो आपको अलग से Vitamin-D देना ज़रूरी नहीं है।
Vitamin-D को आप बेबी के बर्थ के टाइम से स्टार्ट कर सकती हैं और 18 मंथ तक आप कंटिन्यू कर सकती हैं। अगर आप आगे कंटिन्यू करना चाहती हैं तो एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, आपके बेबी के हेल्थ के अकॉर्डिंग आपको एडवाइस करेंगे, उसके अनुसार ही आप Vitamin-D का यूज़ कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप सबको यूज़फुल लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर वीमेन और बेबी के हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आती रहती हैं। तो मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.